हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास ASP.NET Core 6 की लेक्चर सीरीज चल रही है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं creating login with database, session and logout. भाई देखो, आज के इस लेक्चर के अंदर हम एक Login form बनाने वाले हैं विद database. मतलब जिस तरह से प्रोफेशनल वेब एप्लीकेशंस के अंदर किया जाता है, ठीक है, उसी तरह से हम क्या करेंगे, एक Login form बनाएंगे database के साथ और उसके अंदर हम session का कॉन्सेप्ट भी यूज करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि जब भी आप login करते हो तो आपका एक session क्रिएट होता है, ठीक है। उसके बाद जब आप लॉग आउट करते हो तो आपका जो session है वो क्या होता है, डिस्ट्रॉय होता है। तो मतलब इस Login form के अंदर जो हम database के साथ इंप्लीमेंट करेंगे, इसके अंदर हम session का कॉन्सेप्ट भी यूज करेंगे। और भाई देखो, session के ऊपर मैंने कंप्लीट डिटेल में वीडियो बना ली है अपने चैप्टर नंबर 45 के अंदर, मतलब प्रीवियस लेक्चर के अंदर। तो अगर किसी ने हमारा प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा तो मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले वो वाला लेक्चर देख लो, उसके बाद इस लेक्चर के ऊपर आओगे तो आपको कंप्लीट इसका कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। तो आपने मेक श्योर करना है कि इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है ताकि इसका एक भी पॉइंट आपसे मिस ना हो। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज के अंदर आने वाली हैं। तो ये होगा हमारा चैप्टर नंबर 46 और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो भाई यहाँ पे देखो क्रिएटिंग Login With Database, ठीक है, जो हम Login form बनाएंगे उसके अंदर कुछ स्टेप्स को हम फॉलो करेंगे, ठीक है। वो स्टेप्स मैंने कुछ फेजेस के अंदर यहाँ पे डिवाइड किए हैं। सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ। मतलब यहाँ पे तीन फेजेस के अंदर हम अपना ये Login form वाला काम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले फेज के अंदर हम क्या करेंगे, setup session in ASP.NET Core app. मतलब सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ASP.NET Core web application बनाएंगे और उसके अंदर सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, अपने session को सेटअप करेंगे। मतलब session से रिलेटेड कुछ रजिस्ट्रेशन होती है जो हमें अपनी एप्लीकेशन के अंदर करनी पड़ती है, वो काम करेंगे। उसके बाद सेकंड स्टेप में हम इंप्लीमेंटिंग database फर्स्ट अप्रोच। जाहिर बात है मैंने क्या बताया कि ये जो मैं Login form बना रहा हूँ ये database के साथ यूज करूंगा, और जब हम database के साथ काम करते हैं ASP.NET Core web app में तो हम वहाँ पे एंटिटी फ्रेमवर्क कोर का यूज करते हैं। और एंटिटी फ्रेमवर्क कोर के अंदर आपको पता है दो अप्रोचेज होती हैं, एक कोड फर्स्ट और एक database फर्स्ट। तो मैं जो यहाँ पे अप्रोच यूज करूंगा वो होगी database फर्स्ट। अगर आप कोड फर्स्ट अप्रोच यूज करना चाहते हो तो कोड फर्स्ट अप्रोच की जो वीडियो है वो भी इसी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगी प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर, आप वहां से जाके उसको देख सकते हो। मतलब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि ये Login form वाला काम आप database फर्स्ट अप्रोच को यूज करके करो या फिर कोड फर्स्ट अप्रोच को यूज करके करो, ठीक है। तो सेकंड स्टेप के अंदर हम database फर्स्ट अप्रोच वाला काम करेंगे और उसके बाद थर्ड और लास्ट स्टेप के अंदर जो भी हमारा login और लॉगआउट का टास्क होगा वो हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम ASP.NET Core की एक वेब एप्लीकेशन बनाते हैं और उसके अंदर session को सेटअप करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो ये देखो विजुअल स्टूडियो 2022, यहाँ पे मैं एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करता हूँ, क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। और यहाँ से मैं जो एप्लीकेशन यूज करूंगा वो होगी ASP.NET Core Web app model view controller, ठीक है। आपने इसको सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखो मैं इसका नाम रखता हूँ login form A S P core six, ठीक है। ये मैंने अपनी एप्लीकेशन का नाम रखा, नेक्स्ट करते हैं। फ्रेमवर्क यहाँ पे .net core 6 मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, ठीक है। फिर क्रिएट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो हमारा ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है, ठीक है। और सबसे पहले इसके अंदर session वाला काम करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। देखो फर्स्ट फेज के अंदर यहाँ पे हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं। इसके अंदर यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, add below line before build in program dot C S. मतलब देखो यहाँ पे आपको ऑरेंज कलर में एक लाइन नजर आ रही है, ये बेसिकली एक हमारे पास फंक्शन है जो कि सर्विसेज हमें प्रोवाइड करता है, किससे रिलेटेड, session से रिलेटेड। और ये लाइन हमें कहाँ पे रजिस्टर करनी है, अपनी प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल में बिल्ड से पहले, ठीक है। अब ये बिल्ड कहाँ पर है मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। सबसे पहले चलते हैं प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल के अंदर, ठीक है। यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा बिल्डर डॉट बिल्ड, ठीक है। इससे पहले आपने यहाँ पे एक लाइन ऐड करनी है, ठीक है। और वो क्या है, यहाँ पे देखो सबसे पहले आपने बिल्डर, ये कौन सा वेरिएबल है जो ऊपर देखो यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपने सर्विसेज, ठीक है, सर्विसेज की प्रॉपर्टी, और उसके बाद आपने यहाँ पे एक मेथड कॉल करना है, ठीक है, जिसका नाम है ऐड session, ठीक है। ये आपने इस तरह से यहाँ पे कॉल करना है, ठीक है। और ये आपने कहाँ पे कॉल करना है, ये जो आपकी बिल्ड है, ठीक है, उससे ठीक पहले आपने यहाँ पे इसको कॉल करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप, ठीक है, नेक्स्ट में आपने क्या करना है, यहाँ पे देखो add below line after build in program dot C S, मतलब प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल के अंदर बिल्ड के बाद में आपने ये वाला एक फंक्शन जिसको हम मिडलवेयर भी कहते हैं, ठीक है, कौन सा मिडलवेयर, यूज session. मतलब देखो यहाँ पे मैंने इसको ऐड किया, इससे रिलेटेड सर्विसेज को मैंने यहाँ पे ऐड किया, और अब बिल्ड होने के बाद मैं उसको यूज करना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए मैं ये वाली लाइन ऐड करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, तो नीचे आ जाओ यहाँ पे, ठीक है। देखो ये हमारी यहाँ पे बिल्ड है और ये इफ ब्लॉक है। उसके बाद यहाँ पे मैं कहता हूँ ऐप डॉट यूज session, ठीक है, ऐप डॉट यूज session, ठीक है, ये हमारे पास मिडलवेयर है। इस तरह से आपने इसको यहाँ पे कॉल करना है, ठीक है। तो जब आप ये दोनों चीजें यहाँ पे इस तरह से ऐड कर दोगे तो इसका मतलब अब आप अपनी एप्लीकेशन के अंदर सेशंस को यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये वाला हमारा काम हो गया फर्स्ट फेज के अंदर। उसके बाद अब आ जाओ आगे, अब सेकंड फेज के अंदर हमें क्या करना है, इंप्लीमेंटिंग डीबी फर्स्ट, मतलब database फर्स्ट अप्रोच को इंप्लीमेंट करना है। तो उसके लिए सबसे पहला काम क्या करना है, पहला स्टेप क्या है, यहाँ पे देखो install 3 packages in your ASP.NET Core MVC application. तीन पैकेजेस आपने इंस्टॉल करने हैं, कौन कौन से, सबसे पहला देखो यहाँ पे एसक्यूएल सर्वर, ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे देखो टूल्स, और फिर यहाँ पे देखो डिजाइन, ठीक है, मतलब Microsoft entity framework core dot SQL server, फिर डॉट टूल्स, फिर डॉट डिजाइन, सही। तो जल्दी से मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, आपने यहाँ पे देखो डिपेंडेंसीज आपको नजर आ रहे होंगे, आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपने जाना है मैनेज न्यू पैकेजेस के अंदर, मैनेज न्यू गेट पैकेजेस, ठीक है। उसके बाद आ जाओ यहाँ पे ब्राउज पे, ठीक है, और यहाँ पे आपने सर्च करना है, ठीक है, सर्च आप कर लो, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट लिख लो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सर्च के अंदर आपको नजर आ रहा है यहाँ पे एसक्यूएल सर्वर। सबसे पहले मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, इसको इंस्टॉल करता हूँ, ठीक है। देखो आपको पहला पहला नजर आ रहा है, आपने इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से देखो मैं ASP.NET Core 6 use कर रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे 6 का लेटेस्ट वर्जन, ये जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा 6.0.19, इसको सिलेक्ट करते हैं और इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं। फिर यहाँ पे आपने ओके करना है, ओके के बाद I accept, ठीक है, तो ये देखो यहाँ पे इंस्टॉल लिखा हुआ है और बता रहा है कौन सा वर्जन है और अनइंस्टॉल का बटन आ गया, इसका मतलब सक्सेसफुल ये इंस्टॉल हो चुका है। ठीक है, फिर उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास था वो था टूल्स। ठीक है, सिर्फ आपने यहाँ पे डॉट के बाद एसक्यूएल सर्वर हटा के यहाँ पे आपने डॉट टूल्स लिखना है। ठीक है, तो ये देखो पहला पहला आ गया, आपने इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे देखो इसका भी वर्जन आपने यहाँ पे चूज करना है कौन सा, ये वाला सिक्स का लेटेस्ट। ठीक है, और फिर यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे ओके, आई एक्सेप्ट। ठीक है, देखो ये भी इंस्टॉल हो गया, अनइंस्टॉल का बटन आ गया। उसके बाद लास्ट है हमारे पास डिजाइन। ठीक है, अच्छा ये जितने भी मैं पैकेज इंस्टॉल कर रहा हूँ उसका मकसद क्या होता है, ये सब मैंने database फर्स्ट अप्रोच जब आपको सिखाई थी तब मैंने वहाँ पे आपको इसका कॉन्सेप्ट समझा दिया था। तो यहाँ पे देखो अब डिजाइन इंस्टॉल करना है, इसको सिलेक्ट करना है, फिर देखो वर्जन यहाँ से सिलेक्ट करेंगे हम कौन सा, 6.0.19। ठीक है, इंस्टॉल पे क्लिक करना है। ठीक है, ओके, उसके बाद आई एक्सेप्ट। तो ये देखो ये भी हमारे पास इंस्टॉल हो चुका है, अनइंस्टॉल आ चुका है, इसका मतलब तीनों पैकेजेस हमारे पास सक्सेसफुल इंस्टॉल हो चुके हैं। इसको देखने के लिए यहाँ पे देखो डिपेंडेंसीज के अंदर एक पैकेजेस का फोल्डर ऐड हुआ है, आपने इसको एक्सपेंड करना है और यहाँ पे देखो ये जो तीन पैकेजेस हमने इंस्टॉल किए हैं वो तीनों यहाँ पे हमारे पास आ चुके हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप, ठीक है, ये हो गया डीबी फर्स्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए फर्स्ट स्टेप हो गया। अब आ जाओ सेकंड स्टेप के अंदर हमने क्या करना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो सेकंड स्टेप में क्या करना है, execute a command for scaffold DB context. भाई देखो database फर्स्ट अप्रोच के बारे में मैंने आपको बताया था कि database फर्स्ट अप्रोच में क्या होता है कि हमारा जो database होता है वो एग्जिस्टिंग होता है, मतलब हमारा जो database और टेबल्स होते हैं वो पहले से हमने बनाए हुए होते हैं। उसके बाद database फर्स्ट अप्रोच क्या करके देता है, हमारी एप्लीकेशन में हमें मॉडल क्लासेस ऑटोमेटिक जनरेट करके देता है, मतलब मॉडल क्लास हमें खुद से लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। तो उसी के लिए यहाँ पे देखो हम एक कमांड यूज करते हैं जिसको हम स्कैफोल्ड डीबी कंटेक्स्ट कहते हैं, और वो कमांड क्या होती है यहाँ पे देखो ये कमांड मैंने आपको डीबी फर्स्ट अप्रोच में समझाया था। ठीक है, यहाँ पे देखो स्कैफोल्ड डीबी कंटेक्स्ट, फिर आपने यहाँ पे सर्वर का नाम देना है, अपने database का नाम देना है जिससे रिलेटेड आप मॉडल क्लासेस बनाना चाहते हो, फिर ट्रस्टेड कनेक्शन ट्रू है मतलब आप विंडोज ऑथेंटिकेशन को यूज कर रहे हो, और फिर यहाँ पे देखो उसके बाद आपने database प्रोवाइडर यूज करना है। हम यहाँ पे database प्रोवाइडर कौन सा यूज कर रहे हैं, एसक्यूएल सर्वर, तो उसका यहाँ पे नेम स्पेस मैंने डाल दिया। लेकिन अगर आप पोस्टग्रे एसक्यूएल यूज करना चाह रहे हो, माई एसक्यूएल यूज करना चाह रहे हो, तो उससे रिलेटेड भी आप यहाँ पे database प्रोवाइडर दे सकते हो। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखो एक मैंने फ्लैग यहाँ पे ऑप्शन यूज किया है आउटपुट डायरेक्टरी, और उसके बाद मैंने यहाँ पे अपने फोल्डर का नाम दिया है मॉडल्स। इसका मतलब जो मेरा database है और टेबल्स हैं उससे रिलेटेड जो भी मॉडल क्लासेस जनरेट होंगी वो मुझे कहाँ पे चाहिए, मेरे मॉडल्स के फोल्डर के अंदर चाहिए। ठीक है, तो ये जो कमांड है इसका क्या काम है, यहाँ पे देखो above command will generate model classes and DB context class automatically. ठीक है, मतलब ऑटोमेटिक वो आपको यहाँ पे बना के दे देगा जब आप ये वाली कमांड क्या करोगे, रन करोगे। ठीक है, तो भाई देखो मैं आपको अपना database और टेबल दिखा देता हूँ जिससे रिलेटेड मैं मॉडल क्लासेस बनाना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे देखो एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो में यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे देखो एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो मैंने यहाँ पे पहले से ओपन किया हुआ है। तो देखो जो मैं database यूज करूंगा वो ये वाला है, आपको नजर आ रहा होगा माई डीबी। इसको मैं एक्सपेंड करता हूँ, इसके अंदर कुछ टेबल्स हैं। ठीक है, देखो आपको टेबल्स देखने को मिल रहे हैं, एम्प्लॉय है, स्टूडेंट्स है, यूजर टीबीएल है। मतलब मैं यहाँ पे जो टेबल यूज करूंगा वो होगा ये वाला यूजर टीबीएल।
ठीक है। और अगर मैं इसका रिजल्ट आपको दूँ, इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं, इसका डेटा आपको दिखाता हूँ, सिलेक्ट, तो ये देखो ये आपको इसके रिकॉर्ड नजर आ रहे हैं। इसके अंदर कुछ कॉलम्स हैं, ID, name, gender, age, email और पासवर्ड। अपने login के लिए मैं यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड वाली फील्ड्स को यूज करूंगा, ठीक है। मतलब भाई देखो होता क्या है, सबसे पहले जब भी यूजर आपकी वेबसाइट पे आता है तो वो आपकी वेबसाइट पे साइन अप करता है, मतलब रजिस्टर करता है, उसके बाद वो login करता है। लेकिन अभी मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अभी आपको सिर्फ Login form सिखा रहा हूँ, क्योंकि ये जो डेटा इंसर्ट किया जाता है ना, ये basically register form, sign up form से इंसर्ट किया जाता है, और फिर इसी के अंदर जो हमारे ये क्रेडेंशियल्स होते हैं इसी को हम अपने Login form के अंदर क्या करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है। तो database है माई डीबी और टेबल जो यहाँ पे यूज करूंगा वो है यूजर टीबीएल, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। अब ये वाली जो कमांड है, ठीक है, इसको मुझे यहाँ पे एग्जीक्यूट करना है, तो उसके लिए यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं ये वाली चीजें यहाँ पे बंद करता हूँ, ठीक है। और सबसे पहले यहाँ पे देखो टॉप पे टूल्स पे आ जाओ, टूल्स पे आ जाओ और यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा न्यू गेट पैकेज मैनेजर, और यहाँ से आपने चलना है पैकेज मैनेजर कंसोल, मतलब ये वो कंसोल है जहाँ पे हम अपनी कमांड को एंटर करेंगे, ठीक है। तो देखो नीचे आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, तो यही कमांड जो मैंने अभी आपको स्लाइड में दिखाई, इसको मैंने कॉपी किया हुआ है, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। ये जो हमारा पीएम है, ठीक है, यहाँ पे आके मैं कंट्रोल we करता हूँ, तो ये देखो आपको नजर आ रहा है स्कैफोल्ड डीबी कंटेक्स्ट, उसके बाद यहाँ पे सर्वर है और फिर सर्वर का नाम। अब देखो सर्वर का नाम आप कहाँ से उठाओगे, यहाँ पे आ जाओ, ये जो आपका एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो है, यहाँ पे देखो आपको कनेक्ट का बटन नजर आ रहा होगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और ये देखो ये है आपका सर्वर नेम, ठीक है। आपने इसको यहाँ से कॉपी करना है, ठीक है, और कॉपी करने के बाद आपने इसको यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। देखो ये आपको नजर आ रहा है सर्वर नेम, इसको आप यहाँ से हटाओ और इसके अंदर मैं ये अपना सर्वर नेम कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद database नेम, ठीक है, database नेम क्या है हमारा, माई डीबी, अभी मैंने आपको दिखाया, ठीक है, माई डीबी आपने मेक श्योर कर लेना है, ठीक है, इसकी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे देखो माई डीबी आपको नजर आ रहा है, इसका नाम मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। और फिर यहाँ पे देखो विंडोज ऑथेंटिकेशन यूज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देखो ट्रस्टेड कनेक्शन मैंने ट्रू किया हुआ है। और इससे रिलेटेड जो भी मॉडल क्लासेस हमारे पास बनेंगी वो मुझे कहाँ पे चाहिए, अपने मॉडल्स के फोल्डर में, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो ये मॉडल्स का फोल्डर यहाँ पे बना हुआ है और अभी आप यहाँ पे देखो इसके अंदर बाय डिफॉल्ट एक ही मॉडल है, ठीक है। लेकिन जब मैं ये कमांड रन करूंगा तो मॉडल क्लासेस यहाँ पे हमारे पास आ जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब मैं इस कमांड को क्या करता हूँ, एंटर करके रन करता हूँ, एंटर करते हैं तो देखो ये बिल्ड स्टार्ट हो चुकी है। तो ये देखो आपको मैसेज नजर आ रहा है बिल्ड सक्सीडेड, लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे एक आपके पास वार्निंग आ रही है। वार्निंग मैंने आपको पहले भी समझाया था कि भाई ये जो हमारे पास जब भी आप ये कमांड रन करते हो तो इसके अंदर जो भी कनेक्शन स्ट्रिंग जनरेट होती है वो हमारी डीबी कंटेक्स्ट फाइल के अंदर आती है। तो डीबी कंटेक्स्ट से हमने अपनी कनेक्शन स्ट्रिंग को कहाँ पे ले जाना होता है, अपनी ऐप सेटिंग्स डॉट जेसन फाइल के अंदर जो कि इस प्रोजेक्ट के अंदर मौजूद है, वहां पे उसको मूव करना पड़ता है। वो अभी मैं करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो जैसी मैंने ये कमांड रन की तो यहाँ पे देखो मॉडल्स के फोल्डर के अंदर ये देखो जितने भी टेबल्स थे उससे रिलेटेड हमारे पास मॉडल क्लासेस आ गई, ठीक है। यहाँ पे देखो ये यूजर टीबीएल हम ये वाला यूज कर रहे हैं ना, तो इसने यहाँ पे देखो उसका नाम रखा यूजर टीबीएल। और ये देखो जितने भी हमारे पास टेबल के अंदर कॉलम्स थे उन सबसे रिलेटेड यहाँ पे देखो प्रॉपर्टीज हमारे पास बन चुकी हैं, ठीक है, नजर आ रहा है। और ये देखो ये जो हमारी डीबी कंटेक्स्ट फाइल है, ठीक है, इसको मैं ओपन करता हूँ। ये देखो डीबी कंटेक्स्ट क्लास है और इसके अंदर आप यहाँ पे देखो हमारे जितने भी टेबल्स हैं database में उससे रिलेटेड यहाँ पे देखो हमारे पास डीबी सेट बन चुके हैं। हम जिस डीबी सेट के साथ काम करेंगे वो ये वाला है, कौन सा, जिसका नाम यहाँ पे क्या है देखो यूजर टीबीएल्स, ठीक है। तो ये स्टेप हमारे पास हो गया। अब आगे आ जाओ, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, यहाँ पे देखो थर्ड स्टेप, इसके अंदर यहाँ पे देखो move connection string from DB context class to app settings dot JSON file. मतलब देखो ये जो मैंने स्कैफोल्ड डीबी कंटेक्स्ट वाली कमांड रन की तो इसने हमारी कनेक्शन स्ट्रिंग को कहाँ पे जनरेट किया, डीबी कंटेक्स्ट में। लेकिन ये सही तरीका नहीं है, आपने इसको मूव करना होगा ऐप सेटिंग्स डॉट जेसन फाइल में, जो कि एक सिक्योर तरीका है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। देखो मैं चलता हूँ यहाँ पे अपनी प्रोजेक्ट के अंदर, यहाँ पे देखो app settings dot JSON file, ठीक है, इसको ओपन करो, इसके अंदर चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये आपको नजर आ रहा होगा कर्ली ब्रैकेट और उसके बाद यहाँ पे ये कॉमा लगा हुआ है, एंटर करते हैं। यहाँ पे मैं अपनी कनेक्शन स्ट्रिंग क्या करूंगा, पेस्ट करूंगा। किस तरह से पेस्ट करता हूँ यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे देखो मैं इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने इसको कॉपी पेस्ट किया, यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा, देखो मैंने कनेक्शन स्ट्रिंग्स यहाँ पे लिखा, उसके बाद कोलन, फिर कर्ली ब्रैकेट, और यहाँ पे देखो मेरी कनेक्शन स्ट्रिंग का नाम मैंने क्या रखा है, डीबीसीएस, मतलब database कनेक्शन स्ट्रिंग। और फिर यहाँ पे देखो कोलन के बाद ये जो आपको डबल कोट्स नजर आ रहे हैं इसके अंदर आपने अपनी कनेक्शन स्ट्रिंग पास करना है। और वो कनेक्शन स्ट्रिंग आप कहाँ से लोगे, यहाँ पे देखो मैंने क्या बताया था कि डीबी कंटेक्स्ट के अंदर ये कनेक्शन स्ट्रिंग यहाँ पे जनरेट होती है, ठीक है। ये देखो ये आपको ऑन कॉन्फ़िगरिंग का एक मेथड नजर आ रहा होगा, ठीक है। इसके अंदर ये देखो ये है आपकी कनेक्शन स्ट्रिंग, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक आपने इसको पूरा यहाँ से कॉपी करना है, ठीक है, कॉपी करना है। और उसके बाद आप यहाँ पे आ जाओ ऐप सेटिंग्स डॉट जेसन के अंदर, ठीक है, और यहाँ पे आपने इसको पेस्ट करना है इस तरह से, ठीक है, ठीक है। ट्रू के बाद आप यहाँ पे सेमी कोलन लगा दो, ठीक है, इसको सेव करते हैं। और उसके बाद अब देखो डीबी कंटेक्स्ट के अंदर ये वाला जो कोड है ना, ठीक है, देखो ये वाली जो दो लाइंस हैं जिसके अंदर कनेक्शन स्ट्रिंग था, ये आप यहाँ से हटा दो, ठीक है। मतलब ये इफ ब्लॉक को आप यहाँ पे एम्प्टी रहने दो, बस इसके अंदर जो दो लाइंस थी वो आपने यहाँ से रिमूव करनी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थर्ड स्टेप। यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा है थर्ड स्टेप हो गया। अब आ जाओ फोर्थ स्टेप। फोर्थ स्टेप में क्या करना है, यहाँ पे देखो registering connection string in program dot C S file. भाई देखो ये जो हमने कनेक्शन स्ट्रिंग बनाई थी और ये जो हमारा डीबी कंटेक्स्ट बना था, इसको हमें रजिस्टर करना है कहाँ पे, प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल के अंदर। अदरवाइज हम अपने database के साथ कनेक्शन क्रिएट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए भी कुछ लाइंस हैं, वो भी मैंने आपको बताया था। यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, देखो प्रोग्राम डॉट सी एस क्लास के अंदर चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो अब मैं अपनी बिल्ड से पहले कुछ लाइंस यहाँ पे कॉपी पेस्ट करता हूँ, ठीक है, ठीक है। देखो तीन लाइंस है बेसिकली मेरे पास, यहाँ पे देखो उसको मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट करता हूँ, ठीक है। ये देखो ये आपको नजर आ रहा है। और ये देखो जो थर्ड लाइन है ना, इसके अंदर यहाँ पे मैं अपनी डीबी कंटेक्स्ट क्लास का नाम पेस्ट करूंगा। मेरी डीबी कंटेक्स्ट क्लास का नाम क्या है, देखो My DB my DB context, ठीक है, माई डीबी कॉन्टेक्स्ट और इसका जो नेम स्पेस है, ठीक है, यहाँ से आ जाओ, आपको ये बल्ब नजर आ रहा है, इसको क्लिक करो और देखो चूंकि ये मॉडल्स के फोल्डर के अंदर मौजूद है तो ये वाला नेम स्पेस आपने क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे इसका जो नेम स्पेस है यहाँ पे देखो ये टॉप पे इस तरह से ऐड हो जाएगा, ठीक है। मतलब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे एक सर्विस क्रिएट की, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे देखो आई कॉन्फ़िगरेशन इंटरफेस यहाँ पे यूज किया और फिर देखो उसी की मदद से यहाँ पे देखो मैं बता रहा हूँ कि मेरा डीबी कंटेक्स्ट क्लास कौन सी है उसका नाम आ गया, और फिर देखो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि मैं database प्रोवाइडर कौन सा यूज कर रहा हूँ, एसक्यूएल सर्वर यूज कर रहा हूँ, और फिर उसके बाद देखो अपनी कनेक्शन स्ट्रिंग को गेट कर रहा हूँ उसके नाम से। मैंने अपनी कनेक्शन स्ट्रिंग का नाम क्या रखा था, यहाँ पे देखो ऐप सेटिंग्स के अंदर मैंने अपनी कनेक्शन स्ट्रिंग का यहाँ पे नाम रखा था डीबीसीएस, ठीक है, तो उसी नाम से मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इसको यहाँ पे देखो इस तरह से गेट कर रहा हूँ, ठीक है। ये काम करना भी लाजमी है, अदरवाइज आपके database के साथ कनेक्शन सेटअप नहीं होगा, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे देखो ये जो database फर्स्ट अप्रोच को इंप्लीमेंट करने वाला काम था वो भी हमने सक्सेसफुली यहाँ पे कर लिया है, ठीक है। अब आ जाओ, अब आ जाओ यहाँ पे हम बात करेंगे login और लॉग आउट की, ठीक है। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो create action methods for login and logout, मतलब login और लॉग आउट टास्क के लिए हम यहाँ पे कुछ एक्शन मेथड्स क्रिएट करेंगे, ठीक है। उसके बाद create session variable in login action method and how we can access it. भाई देखो हमें करना क्या है, जब हम login करेंगे तो वो जो हमारा ईमेल होगा ना उसको हम अपने session वेरिएबल के अंदर स्टोर करेंगे और फिर उसको हम एक्सेस करेंगे अपने डैशबोर्ड के व्यू में या फिर और जो दूसरे व्यूज होते हैं उसके अंदर हम उसे एक्सेस करेंगे। और फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, उसका लॉग आउट का एक लिंक बनाएंगे और जैसे ही लॉग आउट पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, हमारा वो जो session है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये वाला काम करना है, लेकिन सबसे पहले अभी तक देखो मैंने अपना व्यू जनरेट नहीं किया, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक कंट्रोलर के अंदर एक व्यू बनाएंगे, मतलब एक्शन मेथड बनाएंगे। तो देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कंट्रोलर्स का फोल्डर यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा, इसके अंदर होम कंट्रोलर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको इंडेक्स का एक्शन मेथड नजर आ रहा है, लेकिन मैं login के लिए एक सेपरेट एक्शन मेथड बनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करता हूँ, नीचे मैं इसको यहाँ पे आके पेस्ट करता हूँ और देखो मैं इसका नाम यहाँ पे रख देता हूँ login, ठीक है। मतलब जब मैं अपने होम कंट्रोलर के login एक्शन मेथड पे आऊंगा तो ये हमें एक Login form क्या करेगा, उसका एक व्यू रिटर्न करके देगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्रिएट टेम्पलेट का यूज करूंगा जो कि हम अपनी क्रड एप्लीकेशन के अंदर इंप्लीमेंट करके आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो login के ऊपर मैं राइट क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ ऐड व्यू पे। ऐड व्यू के बाद मैं जाऊंगा रेजर व्यू में, ठीक है। और यहाँ से देखो, यहाँ से जो मैं टेम्पलेट सेलेक्ट करूंगा वो होगी क्रिएट टेम्पलेट। क्रिएट टेम्पलेट हम कब यूज करते थे, अपनी क्रड एप्लीकेशन के अंदर हम यूज कर रहे थे, मतलब जब हम डेटा इंसर्ट कर रहे थे तब हम क्रिएट टेम्पलेट का यूज कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मॉडल क्लास में बता रहा हूँ कि मैं कौन सी मॉडल क्लास यहाँ पे यूज करूंगा। मैं यहाँ पे यूज करूंगा देखो ये यूजर टीबीएल, मतलब यूजर को मैं login करवा रहा हूँ, ठीक है। फिर देखो डेटा कंटेक्स्ट क्लास कौन सी हमारे पास, देखो माई डीबी कंटेक्स्ट एक ही हमारे पास है, इसको सिलेक्ट करते हैं और अब ऐड के ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो वेट करते हैं, अच्छा तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारे पास एक एरर आ रहा है, ठीक है, और एरर में क्या कह रहा है, यहाँ पे देखो कह रहा है no database provider has been configured for this DB context. भाई देखो ये एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक कर दी है, और वो मिस्टेक क्या है यहाँ पे देखो, मैं इसको कैंसिल करता हूँ, क्लोज करते हैं इसको, ठीक है भाई। यहाँ पे आ जाओ अपनी प्रोग्राम डॉट सी एस फाइल के अंदर, यहाँ पे देखो ये जो तीन लाइंस मैंने यहाँ पे ऐड की थी ना, जिसके अंदर मैंने अपने डीबी कंटेक्स्ट को रजिस्टर किया था, database प्रोवाइडर का बताया था, और यहाँ पे मैंने बताया था कि मेरी कनेक्शन स्ट्रिंग कहाँ से गेट होगी, ठीक है। तो ये जो तीन लाइंस है ना, देखो आपने याद रखना है कि इन तीनों लाइंस को आपने रखना है बिल्ड से पहले, ठीक है। मतलब देखो जितनी भी हम सर्विसेज वगैरह यहाँ पे रजिस्टर करते हैं ना, तो वो सारी सर्विसेज आपकी इस बिल्ड वाली लाइन से पहले होनी चाहिए। जिस तरह session से रिलेटेड सर्विसेज मैंने यहाँ पे ऐड की, और यहाँ पे देखो डीबी कंटेक्स्ट और ये जो database प्रोवाइडर को मैंने यहाँ पे रजिस्टर किया था, तो ये जितनी भी लाइंस हैं सर्विसेज से रिलेटेड ये सारी आपको बिल्ड से पहले रखनी है, क्योंकि जितनी भी चीजें हैं इनको साथ लेके हमारी क्या होती है, बिल्ड क्रिएट होती है, ठीक है, मतलब हमारी एप्लीकेशन बिल्ड होती है। तो ये पॉइंट आपने याद रखना है, ठीक है। तो अब दोबारा यहाँ पे आते हैं, अपना login का ये जो व्यू है उसको क्रिएट करते हैं, राइट क्लिक करते हैं, ऐड पे जाते हैं, रेजर व्यू, ठीक है। यहाँ से टेम्पलेट मैं यूज करूंगा क्रिएट, और उसके बाद मॉडल क्लास यहाँ पे यूज करेंगे यूजर टीबीएल, और डीबी कंटेक्स्ट क्लास कौन सी है हमारी, ये देखो माई डीबी कंटेक्स्ट, ठीक है। इसको सिलेक्ट करते हैं और ऐड के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। तो ये देखो ये हमारे पास क्रिएट हो चुका है, आपको नजर आ रहा है। लेकिन इसके अंदर देखो हमारी जितनी भी मॉडल क्लास के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टीज थी ना, उन सब से रिलेटेड इसने हमें क्या किया है, देखो इनपुट फील्ड जनरेट किया है, ठीक है। Name, gender, age, email, password, देख रहे हो। अगर मैं अभी यहाँ पे इसको रन करके दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो देखो हमारी एप्लीकेशन रन हो चुकी है। यहाँ से अब मैं चलता हूँ अपने होम कंट्रोलर में, और होम के अंदर जो मैंने एक्शन मेथड बनाया तो उसका नाम क्या है, login, ठीक है। यहाँ पे आके एंटर करते हैं, तो ये देखो अभी आपको नजर आ रहा है भाई, देखो अब ये Login form नहीं है, क्योंकि Login form के अंदर मुझे सिर्फ ईमेल चाहिए और पासवर्ड चाहिए, और क्रिएट की जगह यहाँ पे देखो मुझे login डिस्प्ले होना चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये देखो ये जो नेम, जेंडर और एज है ना, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, और क्रिएट के अंदर यहाँ पे मैं login डिस्प्ले करवाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, स्टॉप करते हैं अपनी एप्लीकेशन को, ठीक है। देखो login dot C S H T M L, इसके अंदर चलते हैं, और यहाँ पे देखो ये कुछ फॉर्म ग्रुप्स हैं, इनको मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ, ठीक है। सबसे पहले ये नेम वाला फॉर्म ग्रुप रिमूव करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे देखो जेंडर वाला, और उसके बाद यहाँ पे देखो एज वाला, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे रहने दूंगा, कौन से रहने दूंगा, अपना ईमेल हो गया और यहाँ पे मेरा क्या हो गया, पासवर्ड, ठीक है, नजर आ रहा है, ये दोनों रहने दूंगा। और यहाँ पे आ जाओ, ये जो बटन है इसके अंदर ये जो वैल्यू है ना, इसके अंदर यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, login, सही है। तो अब इसको सेव करते हैं, दोबारा मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है। देखो एप्लीकेशन रन हो चुकी है। यहाँ से हम चलते हैं होम, होम के बाद login, ठीक है, एंटर करते हैं। तो ये देखो ईमेल और पासवर्ड नजर आ रहा है आपको, मतलब ये हमारा login का जो व्यू है ये यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे login पे क्लिक करूंगा, ठीक है, तो मुझे रिक्वेस्ट कहाँ जानी चाहिए, login का जो एक्शन मेथड है उसके पोस्ट वर्जन के पास इसकी रिक्वेस्ट जानी चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे आ जाओ, मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है। देखो यही जो Login फंक्शन है इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और नीचे आके मैं इसको पेस्ट करता हूँ, और मैं कहता हूँ कि भाई ये चलेगा हमारे पास एच पोस्ट, मतलब जब हम सबमिट करेंगे तो एच पोस्ट रिक्वेस्ट के लिए हमारे पास ये वाला एक्शन मेथड यहाँ पे कॉल होगा। और मैं कह रहा हूँ ये जो हमारे पास फॉर्म का डेटा है, मतलब ईमेल और जो पासवर्ड है, वो हमारे पास कहाँ पे आके स्टोर होंगे, यहाँ पे देखो जो मैंने मॉडल क्लास बनाई थी उसका नाम क्या था, यहाँ पे देखो यूजर टीबीएल, ठीक है। इसका मैं एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना लूंगा, मतलब एक पैरामीटर बना रहा हूँ और उसका नाम यहाँ पे मैं क्या रख रहा हूँ, यूजर। मतलब जब मैं Login बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये वाला एक्शन मेथड एग्जीक्यूट होगा जिसके ऊपर एच पोस्ट लगा हुआ है, और जो भी ईमेल और पासवर्ड है वो यहाँ पे आके स्टोर होगा। और फिर इसी को मैं चेक करवाऊंगा अपने database के अंदर कि भाई इसके अंदर जो ईमेल और पासवर्ड है क्या वो हमारे database के टेबल के अंदर एग्जिस्ट करता है। अगर करता है तो Login सक्सेसफुल हो जाए, अदरवाइज Login फेल्ड हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ नीचे, ठीक है, ठीक है, वॉर, और यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ my user, ठीक है। नाम मैं इस पैरामीटर से थोड़ा सा डिफरेंट रखना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो मुझे अपने डीबी कंटेक्स्ट को एक्सेस करना है, लेकिन भाई देखो डीबी कंटेक्स्ट को एक्सेस करने से पहले मैंने आपको बताया था कि हमें उसका एक कंट्रोलर के अंदर उसको इंजेक्ट करना पड़ता है, मतलब उसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ता है। किस तरह से, यहाँ पे आ जाओ, टॉप पे चलते हैं। देखो ये वाली जो हमारे पास दोनों लाइंस हैं, ठीक है, मतलब कंट्रोलर एक पहले से बना हुआ है जिसके अंदर लॉगर का काम हुआ हुआ है, ये हमें नहीं चाहिए। और ये जो लॉगर की हमारे पास एक फील्ड बनी हुई है इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ये मुझे नहीं चाहिए। यहाँ पे मैं अपना एक कंस्ट्रक्टर बनाता हूँ। तो कंस्ट्रक्टर बनाने के लिए एक शॉर्टकट है, सी टी ओ आर लिख के टैप टैप करना है, और इसके अंदर हमारे पास जो हमारी डीबी कंटेक्स्ट क्लास थी, ठीक है, देखो माई डीबी कंटेक्स्ट, ठीक है, इसका मैं यहाँ पे एक पैरामीटर बना रहा हूँ, ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, और ये जो पैरामीटर है, ठीक है, इसको मैं इनिशियलाइज करूंगा एक प्राइवेट फील्ड के अंदर। तो वो प्राइवेट फील्ड आप कैसे बनाओगे, देखो कंटेक्स्ट के ऊपर अपना कर्सर रखो और कीबोर्ड से प्रेस करो कंट्रोल डॉट। जैसे आप कंट्रोल डॉट करोगे यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा create and assign field context, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो एक आपके पास प्राइवेट फील्ड बन गई, ठीक है। और इस प्राइवेट फील्ड के अंदर यहाँ पे देखो डेटा कहाँ से आ रहा है, डेटा आ रहा है यहाँ से। मतलब देखो जो मैंने पैरामीटर बनाया था, ठीक है, इसको मैंने यहाँ पे इंजेक्ट कर दिया, मतलब यहाँ पे डाल दिया, कहाँ पे, अपनी इस प्राइवेट फील्ड के अंदर। और ये काम मैं कहाँ पे कर रहा हूँ, अपने इस कंस्ट्रक्टर के अंदर कर रहा हूँ। इसका मतलब जब भी हम अपनी एप्लीकेशन रन करते हैं तो हमारी इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनता है, और आपको पता है कि कंस्ट्रक्टर कब कॉल होता है, जब हमारा ऑब्जेक्ट बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो आपको प्राइवेट फील्ड नजर आ रही है ना कंटेक्स्ट, मतलब ये आपके पास एक तरह से ऑब्जेक्ट है। इसी को यूज करके मैं क्या करूंगा, ये जो हमारी डीबी कंटेक्स्ट क्लास है इसके अंदर हमारे पास ये जो देखो ये जो डीबी सेट है मैं इसको एक्सेस करूंगा, सही है। मैं यहाँ पे कौन सा डीबी सेट यूज करूंगा, ये वाला डीबी सेट मैं यहाँ पे यूज करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, नीचे आ जाओ। ये जो मैंने Login के अंदर मैं काम कर रहा था, ठीक है, यहाँ पे आके मैं is equal के बाद ये कंटेक्स्ट यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। मतलब ये कंटेक्स्ट क्या है, हमारे डीबी कंटेक्स्ट का आप समझ लो कि एक तरह से ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जिसको मैंने अपने इसी कंट्रोलर के अंदर क्या किया था, इंजेक्ट किया था, ठीक है। तो भाई देखो कंटेक्स्ट और इसके अंदर जो डीबी सेट है वो मैं कौन सा यूज करूंगा, यहाँ पे देखो यूजर टीबीएल्स, ठीक है, और इसके अंदर मैं यहाँ पे वेयर यहाँ पे यूज करूंगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखो मुझे चेक करना है कि जो ईमेल और पासवर्ड हमारे पास यहाँ पे आया है उसको मुझे अपने इस डीबी कंटेक्स्ट के अंदर, मतलब इस डीबी सेट के अंदर चेक करना है कि क्या वो इसके अंदर मौजूद है। तो यहाँ पे देखो इसके अंदर सबसे पहले मॉडल को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे एक एक्स वेरिएबल बनाता हूँ, और देखो यहाँ पे कह रहा हूँ कि भाई ये जो हमारा मॉडल है इसके अंदर जो ईमेल की प्रॉपर्टी है क्या वो बराबर है हमारे पास इसके, मतलब जो यूजर यहाँ से आ रहा है, ठीक है, यूजर डॉट ईमेल, ठीक है, मतलब मैं कह रहा हूँ ये जो एक्स डॉट ईमेल है, ठीक है, ये कहाँ पे, ये हमारे इस डीबी सेट के अंदर है। इसको चेक करो, ये जो हमारे पास डेटा आ रहा है हमारे Login form से, चेक करो कि भाई इसकी जो ईमेल है और इसकी जो ईमेल है वो आपस में बराबर है। अगर बराबर है तो इसके साथ साथ मैं एक दूसरी कंडीशन यहाँ पे लगा रहा हूँ, एंड ऑपरेटर यूज कर रहा हूँ, और फिर यहाँ पे मैं कहता हूँ एक्स डॉट पासवर्ड, ठीक है, एक्स डॉट पासवर्ड अगर बराबर है यहाँ पे किसके, यूजर डॉट पासवर्ड के, ठीक है, तो अगर ये दोनों चीजें बराबर हैं, मतलब दोनों चीजें बिल्कुल सही हैं और हमारे database के अंदर एग्जिस्ट करती हैं, तो क्या करो, इसकी पूरी रो, उसके लिए यहाँ पे देखो फर्स्ट और डिफॉल्ट का यहाँ पे मैं मेथड यूज करता हूँ। मतलब मैं कह रहा हूँ कि अगर ये दोनों कंडीशन हमारे पास ट्रू हो जाते हैं, मतलब ईमेल और पासवर्ड अगर दोनों सही हैं, तो उसकी जो पूरी रो है वो आप क्या करो, यहाँ पे आके इस माई यूजर के अंदर स्टोर कर दो, ठीक है। इसका मतलब अगर हमारे क्रेडेंशियल बिल्कुल सही होंगे तो ये दोनों कंडीशंस ट्रू होंगी और इसका जो भी रिजल्ट है वो माई यूजर में आ जाएगा। लेकिन अगर हमारे पास क्रेडेंशियल सही नहीं होंगे, मतलब ईमेल या पासवर्ड हमारे पास गलत होगा, तो माई यूजर के अंदर नल जाएगा, ठीक है। तो अब इसी को मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, वैलिडेट करता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे इफ कंडीशन लगाता हूँ और यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ कि जो माई यूजर है, ठीक है, अगर ये नल नहीं है, अगर ये नल नहीं है तो क्या करो, अब देखो अब मैं यहाँ पे session क्रिएट करूंगा और session के अंदर ये जो माई यूजर के अंदर जो ईमेल होगी ना उसको मैं स्टोर करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं session यूज करूंगा, तो उसके लिए यहाँ पे देखो मैं एक नेम स्पेस टॉप पे ऐड करता हूँ और वो क्या है, यहाँ पे देखो यूजिंग, और यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे कहता हूँ माइक्रोसॉफ्ट और dot A S P net core और उसके बाद यहाँ पे एच टी टी पी, ठीक है। इसको आपने यूज करना है नेम स्पेस को, क्योंकि इसके अंदर से मैं एक क्लास अभी यूज करने वाला हूँ यहाँ पे, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं कहता हूँ एच टी टी पी कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, डॉट, डॉट के बाद यहाँ पे session और उसके बाद यहाँ पे देखो सेट स्ट्रिंग का मैं एक मेथड यूज कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मैं ईमेल आपके पास यहाँ पे इस session के अंदर स्टोर करवाना चाह रहा हूँ, ठीक है, सेट स्ट्रिंग। और उसके बाद यहाँ पे देखो इसके अंदर दो पैरामीटर्स आते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे आप पास करोगे इसकी की जिसके ऊपर आप अपना डेटा इस session के अंदर स्टोर करवाना चाह रहे हो। तो यहाँ पे मैं इसका नाम रख देता हूँ यूजर session, ठीक है। यूजर session मैंने इस की का नाम रखा और इसके अंदर डेटा मैं कहाँ से लूंगा, देखो ये जो माई यूजर का ऑब्जेक्ट है इसके अंदर से यहाँ पे मैं क्या गेट कर रहा हूँ, ईमेल, ठीक है। देखो डॉट ईमेल, मतलब यहाँ पे देखो मैंने क्या किया, एक session वेरिएबल बनाया जिसका मैंने नाम क्या रखा, यूजर session, और इसके अंदर मैं क्या स्टोर कर रहा हूँ, ये जो मेरे ऑब्जेक्ट के अंदर यहाँ पे ईमेल है ना वो मैं यहाँ पे इस session के अंदर स्टोर कर रहा हूँ, ठीक हो गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमारा ये session क्या हो गया, क्रिएट हो गया। session कब क्रिएट होगा, जब हमारा ये जो माई यूजर है ये नल नहीं होगा, उसके बाद ये session क्रिएट हो जाएगा। और जैसे ही session क्रिएट होगा तो मैं कह रहा हूँ मुझे इसको रीडायरेक्ट करना है। कहाँ पे रीडायरेक्ट करना है, यहाँ पे देखो मैं इसको कहता हूँ रिटर्न, और रिटर्न के बाद रीडायरेक्ट करने के लिए हम यहाँ पे एक मेथड यूज करते हैं जिसका क्या नाम है, रीडायरेक्ट टू एक्शन। और मैं इसको कहाँ पे रीडायरेक्ट करवा रहा हूँ, देखो मैं एक एक्शन मेथड बनाऊंगा अभी, उसका मैं नाम रखूंगा डैशबोर्ड, ठीक है, स्पेलिंग ठीक कर लेते हैं, डैशबोर्ड।
मतलब मैं कह रहा हूं जैसे ही मेरा session बन जाएगा तो आप इसको कहां पे रीडायरेक्ट कर दो, आप इसको रीडायरेक्ट कर दो डैशबोर्ड के एक्शन मेथड में, मतलब डैशबोर्ड का व्यू हमें नजर आ जाएगा। लेकिन अगर हमारे पास ये माई यूजर नल है तो इस केस में आपके पास एल्स का पार्ट चलेगा। और इस केस में यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, मैं एक व्यू बैग बनाता हूँ, ठीक है, एक व्यू बैग बनाता हूँ और इसकी एक प्रॉपर्टी बनाता हूँ, यहाँ पे कहता हूँ मैसेज, और इसके अंदर मैं यहाँ पे एक मैसेज पास कर देता हूँ login फेल्ड, ठीक है, क्या पास कर दिया मैंने यहाँ पे, login फेल्ड। तो भाई यहाँ पे देखो ये जो डैशबोर्ड वाला एक्शन मेथड है इसको मैं यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ये पहले मैं यहाँ से ये वाला एक्शन मेथड यहाँ से मैं इसको कॉपी करता हूँ, नीचे आता हूँ, यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करता हूँ और इसका मैं नाम यहाँ पे रखता हूँ डैशबोर्ड, ठीक है, डैशबोर्ड यहाँ पे मैं इसका नाम रखता हूँ। और अब इसका एक व्यू जनरेट कर लेते हैं, राइट क्लिक करते हैं, ऐड व्यू के ऊपर जाते हैं, ठीक है, रेजर व्यू में यहाँ पे इसको यूज करूंगा और यहाँ पे देखो मैं एम्प्टी टेम्पलेट के साथ ये डैशबोर्ड वाला व्यू जनरेट करूंगा, ठीक है। तो आपने इसको एज it is रहने देना है, कुछ भी नहीं करना और ऐड के ऊपर क्लिक करना है। तो ये देखो हमारे पास डैशबोर्ड का व्यू बन चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ये जो डैशबोर्ड है, अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, अपने session को एक्सेस करूंगा, session को रिट्रीव करूंगा। किस तरह से, यहाँ पे देखो सबसे पहले मैं यहाँ पे कहता हूँ एच टी टी पी कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, एच टी टी पी कॉन्टेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज करूंगा और इसके अंदर यहाँ पे मैं कहता हूँ session, और अब यहाँ पे मैं इसको गेट करूंगा। पहले मैं सेट कर रहा था और यहाँ पे अब मैं इसको गेट करूंगा और मैं मेथड यूज करूंगा गेट स्ट्रिंग, और मैंने अपनी की का नाम क्या रखा था, यहाँ पे आ जाओ टॉप पे, ये देखो मैंने अपनी की का नाम रखा था यूजर session, जिसके अंदर मैंने अपना ईमेल स्टोर करवाया था। इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और नीचे आके यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और भाई देखो अब इसके ऊपर मैं सबसे पहले कंडीशन लगाता हूँ, ठीक है। कंडीशन क्या लगाता हूँ, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे if condition लगाऊंगा और इसके अंदर यही लाइन मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और मैं कहता हूँ कि भाई अगर ये वाला session हमारे पास नल नहीं है, अगर ये session हमारे पास नल नहीं है तो क्या करो, यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं एक व्यू बैग बनाता हूँ, ठीक है, व्यू बैग बनाता हूँ और यहाँ पे मैं इसको पास कर देता हूँ, नाम इसका मैं यहाँ पे रख देता हूँ माई session, ठीक है, माई session में इसको पास करता हूँ और इसके अंदर ये जो मेरा session है इसको मैं इसके अंदर भेज देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको टू स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट करके इसको मैं भेज दूंगा कहाँ पे, अपने इस व्यू बैग के अंदर, जिसका मैंने नाम क्या रखा है, व्यू बैग माई session. मतलब यहाँ पे देखो कंडीशन मैंने क्या लगाई है कि भाई अगर ये वाला session नल नहीं है तो क्या करो, इस session के अंदर जो भी डेटा है वो डेटा आप कहाँ पे पास कर दो, इस व्यू बैग के अंदर पास कर दो। लेकिन अगर ये नल होगा, अगर ये नल होगा तो हमारे पास ये एल्स पार्ट चलेगा। और इस केस में यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, इस केस में यहाँ पे मैं कहता हूँ रिटर्न रीडायरेक्ट टू एक्शन, और मैं वापस इसको कहाँ पे रीडायरेक्ट कर दूंगा, login पे, ठीक है, मतलब login के एक्शन मेथड पे। तो इस केस में क्या होगा, हमें login का व्यू नजर आ जाएगा। मतलब देखो हो सकता है ना कि यूजर login किए बगैर डायरेक्ट इस डैशबोर्ड पे आने की कोशिश करे, तो जब वो login नहीं करेगा तो उसका session भी नहीं बनेगा, और जब session ही नहीं बनेगा तो वो डैशबोर्ड के एक्शन मेथड पे नहीं आ सकता। और वो कैसे नहीं आ सकता, क्योंकि यहाँ पे देखो यहाँ पे मैंने ये if else की कंडीशन लगाई है।
मतलब अगर session क्रिएट नहीं होगा तो इसका मतलब session नल है, और session नल होगा तो एल्स का पार्ट चलेगा और वो वापस कहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, हमारे login पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ये वाला जो व्यू बैग है इसको मैं यहाँ पे एक्सेस करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ अपने डैशबोर्ड के अंदर, यहाँ पे मैं इसको एक्सेस करता हूँ। मैं यहाँ पे एच टू का टैग बनाता हूँ, एच टू का टैग बनाता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो एट द रेट, और एट द रेट के बाद यहाँ पे देखो इस तरह से मैं अपना ये जो व्यू बैग है इसको यहाँ पे एक्सेस करता हूँ, ठीक है, सही है। तो अब यहाँ पे आके मैं अपनी एप्लीकेशन को रन करता हूँ और इसका रिजल्ट चेक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमारी एप्लीकेशन रन हो चुकी है, ठीक है। तो मैं यहाँ से चलता हूँ होम स्लैश login. आप चाहो तो इंडेक्स के व्यू के अंदर एक लिंक भी बना सकते हो जो आपको इस login पे रिडायरेक्ट कर देगा। जिस तरह से अक्सर आपने देखा होगा नेव बार के अंदर login का क्या होता है, एक बटन होता है, आप उसके ऊपर क्लिक करते हो तो आप Login form पे रिडायरेक्ट हो जाते हो, ठीक है। तो भाई यहाँ पे देखो अब मैं यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड डालता हूँ, ठीक है। ईमेल और पासवर्ड कौन सी, यहाँ पे देखो Ali one two three four five at Gmail dot com और यहाँ पे देखो अली वन टू थ्री फोर। देखो ये वही क्रेडेंशियल्स हैं जो कि हमारे database के अंदर मौजूद हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आ जाओ, देखो फर्स्ट रो आपको नजर आ रही है, इसके अंदर ईमेल देखो Ali one two three four five at Gmail dot com और पासवर्ड क्या है अली वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो अब इसी को यहाँ पे देखो मैं कहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, अपने इस Login form के अंदर ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखो जैसे ही मैं login पे क्लिक करता हूँ तो आप रिजल्ट देखना, तो ये देखो ये कहाँ पे चला गया, टॉप पे देखो होम स्लैश डैशबोर्ड, और यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये जो ईमेल मैंने अपने session में स्टोर करवाया था उसी को मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक्सेस कर रहा हूँ, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट समझ में आया। लेकिन भाई यहाँ पे देखो अगर हमारे पास मैं login के अंदर ईमेल या पासवर्ड गलत डालता हूँ तो उस केस में क्या होना चाहिए, उस केस में एक एरर आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, देखो मैं इसको स्टॉप करता हूँ। देखो यहाँ पे मैंने Login फेल्ड बनाया था, मतलब यहाँ पे देखो जब मैं login पे क्लिक करूंगा तो ये वाला एक्शन मेथड चलेगा, और यहाँ पे देखो मैं चेक कर रहा था अपने डीबी कंटेक्स्ट के अंदर, अपने डीबी सेट के अंदर कि भाई ईमेल और पासवर्ड दोनों मैच करती हैं। अगर मैच करती हैं तो क्या करो, यहाँ पे session क्रिएट कर दो और उसको रिडायरेक्ट कर दो डैशबोर्ड पे। लेकिन अगर मैं क्रेडेंशियल्स गलत डाल देता हूँ, मतलब यूजर नेम या पासवर्ड मैं गलत डाल देता हूँ, तो उस केस में देखो एल्स का पार्ट चलेगा। और ये जो व्यू बैग डॉट मैसेज है इसको मैं कहाँ पे एक्सेस करता हूँ, देखो इसको मैं एक्सेस करता हूँ अपने login वाले व्यू में, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ये देखो ये आपको नजर आ रहा है फॉर्म आपका, ठीक है। इस फॉर्म के टॉप पे यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे रेजर सिंटेक्स ओपन करता हूँ, ठीक है, रेजर सिंटेक्स ओपन करता हूँ और यहाँ पे एक इफ ब्लॉक मैं यहाँ पे बनाता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ कि भाई ये जो व्यू बैग डॉट मैसेज है अगर ये नल नहीं है, ठीक है, अगर ये नल नहीं है तो क्या करो, पैराग्राफ के टैग के अंदर, पैराग्राफ के टैग के अंदर यहाँ पे आप इसको इस तरह से पास कर दो, ठीक है। इसके शुरू में यहाँ पे मैं एट द रेट लगा देता हूँ और इसका कलर मुझे रेड कलर में चाहिए, तो देखो पी के अंदर यहाँ पे मैं इनलाइन स्टाइल यूज करता हूँ, इनलाइन सी एस एस, और इसके अंदर यहाँ पे देखो जो मैं इसका कलर है वो मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, रेड, ठीक है। मतलब अगर यूजर नेम या पासवर्ड गलत होता है तो व्यू बैग मैसेज के अंदर हमारे पास Login फेल्ड आएगा और उसको मैं एक्सेस कर रहा हूं अपने Login form के टॉप पे और कह रहा हूं कि भाई चेक करो कि अगर ये नल नहीं है तो इसका जो भी मैसेज है वो आप यहाँ पे पैराग्राफ के अंदर रेड कलर में डिस्प्ले करवा दो, ठीक है। तो अब इसको सेव करते हैं, अपनी एप्लीकेशन को दोबारा रन करते हैं, ठीक है। तो एप्लीकेशन रन हो चुकी है, मैं चलता हूँ यहाँ पे होम स्लैश Login.
ठीक है, देखो login आ गया आपके पास। और अब देखो अगर मैं यहाँ पे गलत ईमेल और पासवर्ड डालता हूँ, ठीक है, ये देखो ईमेल भी गलत है और यहाँ पे पासवर्ड भी गलत है। देखो login पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो टॉप पे क्या मैसेज मिल रहा है आपको, login फेल्ड, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ईमेल सही डाल देता हूँ, ठीक है, देखो ईमेल सही है लेकिन पासवर्ड यहाँ पे गलत है, देख रहे हो, तो इस केस में भी हमारे पास क्या मैसेज आना चाहिए, login फेल्ड। देखो login पे क्लिक करता हूँ, देखो ये रीलोड हो रहा है, तो ये देखो दोबारा आपके पास क्या आ गया, login फेल्ड। और अगर मैं यहाँ पे देखो ईमेल गलत डालता हूँ और पासवर्ड सही डाल देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे देखो पासवर्ड ये है ना हमारे पास अली वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो देखो जैसे ही मैं login पे क्लिक करूंगा ये रीलोड होगा और दोबारा आपके पास यहाँ पे देखो login फोल्ड का मैसेज आ रहा है, login फेल्ड, ठीक हो गया। तो भाई यहाँ पे देखो हमारे पास दो आपके पास यूजर्स थे ना हमारे database के अंदर। देखो यहाँ पे एक अनम भी है, तो अनम का डेटा मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। ये अनम की आप ईमेल देख लो और पासवर्ड देख लो, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, यहाँ पे मैं कहता हूँ Anam two three four five at the rate Gmail dot com, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देखो Anam one two three four password set कर लेते हैं, ठीक है, अनम वन टू थ्री फोर। और अब देखो जैसे ही login पे क्लिक करूंगा तो ये हमें कहाँ पे ले जाएगा, डैशबोर्ड में। और यहाँ पे देखो ये ईमेल आपको एक्सेस हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, अपने session को एक्सेस कर सकते हो। अच्छा एक चीज आप नोटिस करो कि हमारे पास वो जो पासवर्ड है ना वो अभी शो हो रहा है, ठीक है। तो उसको हाइड करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मतलब मैं चाह रहा हूँ जो मेरा पासवर्ड है ना वो पासवर्ड फील्ड के अंदर नजर नहीं आना चाहिए, वो बुलेट्स की फॉर्म में आना चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, देखो ये जो मेरा यूजर टीबीएल वाला मॉडल क्लास है ना, इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे देखो ये आपको पासवर्ड नजर आ रहा है, इसके टॉप पे मैं एक एनोटेशन लगाता हूँ, ठीक है। और वो एनोटेशन कौन सी, यहाँ पे देखो डेटा टाइप, ठीक है, डेटा टाइप एनोटेशन है, ठीक है। यहाँ पे देखो जैसे ही आप एंटर करोगे तो इससे रिलेटेड जो नेम स्पेस है वो टॉप पे ऐड हो जाएगा। देखो ये वाला नेम स्पेस यहाँ पे आपने ऐड करना है, क्योंकि इसी नेम स्पेस के अंदर ये वाला हमारे पास डेटा एनोटेशन है। और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं इसके आगे पेरेंथीसिस ओपन करता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे मैं कहता हूँ डेटा टाइप, और डेटा टाइप के बाद मैं यहाँ पे डॉट लगाता हूँ। तो अब जरा आप देखना भाई, देखो हम अपने इनपुट टाइप्स के अंदर जो इनपुट टाइप यूज करते हैं ना, मतलब फॉर्म के अंदर जो हम इनपुट का टैग यूज करते हैं उसके अंदर टाइप का एट्रीब्यूट होता है, उसमें बहुत सारी टाइप्स होती हैं, ठीक है। तो वो सारी टाइप्स आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगी, देख रहे हो, देख रहे हो आपको डेट मिल रहा है, यूआरएल मिल रहा है, देखो ईमेल एड्रेस है, देख रहे हो पासवर्ड है। मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, पासवर्ड चाहिए। लेकिन अगर आपको कोई और काम करना है, मतलब पासवर्ड के अलावा अगर आपको फोन नंबर चाहिए, आपको यूआरएल चाहिए, ठीक है, तो उससे रिलेटेड आप यहाँ पे ये डेटा टाइप की एनोटेशन यूज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पासवर्ड लगा देता हूँ। पासवर्ड क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि वो जो मुझे इनपुट फील्ड है उसके अंदर मुझे पासवर्ड शो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आके अपनी एप्लीकेशन रन करता हूँ, उसका रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। एप्लीकेशन रन हो चुकी है, यहाँ पे हम चलते हैं home slash log in, enter करते हैं, ठीक है। देखो Login form आ गया और अब देखो अगर मैं इसके अंदर पासवर्ड डालता हूँ तो ये देखो पासवर्ड आपको यहाँ पे शो नहीं हो रहा, ठीक है। इसी तरह से हम फॉर्म को इंप्लीमेंट करते हैं ना, ठीक है। तो एक इसका ये पॉइंट है। अच्छा तो यहाँ पे देखो login करने के बाद, ठीक है, login जब मैं कर लूंगा उसके बाद मुझे यहाँ पे क्या करना है, देखो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ अली वन टू थ्री फोर। तो login करने के बाद जब ये हमारे पास यहाँ पे एक्सेस होता है, कहाँ पे एक्सेस होता है, यहाँ पे देखो हमारे डैशबोर्ड में एक्सेस होता है। तो भाई अब फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे एक लॉग आउट का लिंक भी चाहिए, मतलब जैसे मैं लॉग आउट पे क्लिक करूंगा तो हमारा session डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए और वापस ये रिडायरेक्ट कहाँ पे हो जाएगा, हमारे login page पे या फिर इंडेक्स पेज पे या फिर जहां भी आप उसको रिडायरेक्ट करना चाहो, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है। तो टॉप पे चलते हैं, यहाँ पे मैं एक एक्शन मेथड यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ और लॉग आउट के लिए यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक एक्शन मेथड बनाऊंगा, ठीक है। नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो इसको मैं पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे देखो मैं इसका नाम रखता हूँ लॉग आउट, ठीक है। क्या नाम रख दिया इसका, लॉग आउट। और भाई देखो अब इसके अंदर मैं क्या काम करूंगा, यहाँ पे आ जाओ टॉप पे, ये देखो ये वाला जो इफ का कोड है ना, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और इसको मैं यहाँ नीचे आके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। मतलब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं कंडीशन लगा रहा हूँ कि भाई अगर हमारे जो यूजर session है अगर ये नल नहीं है तो क्या काम करो। देखो इस इफ के अंदर ये वाली जो लाइन है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ और यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं ये कॉपी करता हूँ, इसको इफ के अंदर नीचे पेस्ट करता हूँ और देखो मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि भाई अगर ये session नल नहीं है तो क्या करो, आप इस session को रिमूव कर दो, ठीक है। कौन से session को रिमूव कर दो, उसका की का नाम आपने यहाँ पे पास करना है। देखो उसका क्या नाम है, यूजर session, इसको मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ। मतलब जैसे ही मैं लॉग आउट के लिंक के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये वाला एक्शन मेथड चलेगा और फिर ये चेक करेगा कि हमारे यूजर session नल तो नहीं है। अगर नल नहीं है तो क्या करो, इस यूजर session वाले session को क्या कर दो, रिमूव कर दो, डिस्ट्रॉय कर दो, खत्म कर दो, ठीक है। और जैसे ही आप इसको रिमूव कर दोगे तो उसके बाद यहाँ पे देखो मैं इसको रिडायरेक्ट करवा देता हूँ कहाँ पे, यहाँ पे देखो मैं इसको रिडायरेक्ट करवाता हूँ अपने login के ऊपर, ठीक है। वापस मैं इसको रिडायरेक्ट करवा देता हूँ कहाँ पे, ये जो मेरा login वाला एक्शन मेथड है जो कि हमें login का व्यू रिटर्न करेगा, वहां पे मैं इसको रिडायरेक्ट कर दूंगा। लेकिन भाई देखो ये लॉग आउट वाला एक्शन मेथड चलेगा कब, उसके लिए मैंने लिंक तो बनाया नहीं, उसका मैं लिंक कहाँ पे बनाऊंगा, देखो डैशबोर्ड में, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे मैं एक लिंक बनाता हूँ और लिंक हम कैसे बनाते हैं आपको पता है, एंकर मैं यहाँ पे यूज करूंगा और उसके अंदर यहाँ पे मैं टैग हेल्पर्स का यूज करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज करता हूँ एएसपी कंट्रोलर, हमारा कंट्रोलर कौन सा है, होम, और इसके अंदर यहाँ पे ASP एक्शन, एक्शन मेथड कौन सा है, उसका नाम मैंने क्या रखा है यहाँ पे देखो लॉग आउट, और इसके अंदर जो टेक्स्ट शो होगा उसके अंदर मैं कह देता हूँ लॉग आउट। मतलब जैसे ही मैं इस लिंक के ऊपर क्लिक करूंगा तो होम कंट्रोलर के लॉग आउट एक्शन मेथड के पास रिक्वेस्ट जाएगी और जब इस एक्शन मेथड के पास रिक्वेस्ट जाएगी तो क्या होगा, ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, हमारा session क्या होगा, रिमूव होगा और वो वापस कहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, हमारे login पे रिडायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आके मैं इसको रन करता हूँ और इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं चलता हूँ अपने होम login के ऊपर, ठीक है। देखो Login form आ गया, लेकिन भाई देखो अगर अभी मैं login किए बगैर डायरेक्ट अपने डैशबोर्ड पे जाने की कोशिश करूं तो क्या होगा, भाई यहाँ पे देखो मैं आपको डैशबोर्ड दिखाता हूं, अपना डैशबोर्ड वाला एक्शन मेथड। यहाँ पे देखो मैंने अपने डैशबोर्ड वाले एक्शन मेथड के ऊपर कंडीशन लगाई हुई है। कंडीशन क्या है कि अगर हमारा ये वाला session नल नहीं है तो क्या करो, इस session को गेट करके इस व्यू बैग के अंदर ट्रांसफर कर दो। लेकिन अगर session नल है तो वापस इसको कहाँ रिडायरेक्ट कर दो, login पे रिडायरेक्ट कर दो। तो भाई अभी आप यहाँ पे देखो अभी मैंने login नहीं किया, इसका मतलब अभी हमारा session क्रिएट नहीं हुआ। तो अगर मैं यहीं से डायरेक्ट देखो यूआरएल से मैं कहाँ पे जाने की कोशिश करता हूँ, मैं अपने डैशबोर्ड पे जाने की कोशिश करता हूँ, तो आप रिजल्ट देखना। देखो मैंने क्या लिखा, होम स्लैश डैशबोर्ड, जैसे एंटर करूंगा तो ये देखो ये वापस हमें कहाँ पे ले आया, login के ऊपर ले आया। तो ये कॉन्सेप्ट है इसका, जो मैंने वैलिडेशन लगाई ना, इफ कंडीशन लगाई है, तो वो ये काम कर रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ जाओ, मैं ईमेल देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे कह देता हूँ फॉर एग्जाम्पल अली, अली की ईमेल देता हूँ और यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल देता हूँ अली वन टू थ्री फोर। और यहाँ पे आके देखो जैसे ही मैं login के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये देखो डैशबोर्ड के ऊपर आ गया, हमारा ईमेल यूजर नेम यहाँ पे एक्सेस हो रहा है। और नीचे देखो लॉग आउट का आपको लिंक नजर आ रहा है। तो अब देखना जैसे ही मैं लॉग आउट के ऊपर क्लिक करता हूं तो ये देखो session हमारा डिस्ट्रॉय हुआ, रिमूव हुआ और वो हमें कहां पे लेकर आ गया, हमें login पे लेकर आ गया। तो भाई अब जरा इसको चेक करते हैं, इसको चेक करते हैं कि हमारा session सही तरह डिस्ट्रॉय हुआ है या नहीं हुआ। तो उसके लिए मैं क्या करता हूं, यहाँ पे देखो मैं डायरेक्ट यहां से डैशबोर्ड पे जाने की कोशिश करता हूं, देख रहे हो, क्योंकि भाई देखो डैशबोर्ड में session नल की वैलिडेशन लगी हुई है, इफ लगा हुआ है, तो अगर session नल होगा तो हमारे पास हमें डैशबोर्ड पे जाने नहीं देगा। तो देखो यहाँ पे आके मैं एंटर करता हूं, तो जैसे ही एंटर किया तो ये देखो ये वापस हमें कहाँ पे लेके आ गया, ये वापस हमें login के ऊपर लेके आ गया। अच्छा एक चीज नोटिस करो, login के नीचे देखो ये बैक टू लिस्ट वाला लिंक भी बना हुआ है। तो भाई ये करड एप्लीकेशन तो नहीं है ना, तो इस लिंक की भी जरूरत नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ अपने login वाले व्यू में, ठीक है, इसके सबसे बॉटम पे चलते हैं। तो देखो ये वाला जो हमारे पास डिव है ना, जिसके अंदर ये बैक टू लिस्ट वाला लिंक है, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, सेव करता हूँ और ब्राउजर में यहाँ पे आके दोबारा इसको एक दफा रिफ्रेश कर देता हूँ। तो ये देखो वो जो बैक टू लिस्ट का लिंक था वो यहाँ से चला गया। अच्छा अब यहाँ पे देखो इस Login form के अंदर ना एक टेक्निकल इशू है। वो टेक्निकल इशू क्या है भाई, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे login करता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे ईमेल डालता हूँ, अली का ही मैं यहाँ पे ईमेल डालता हूँ और यहाँ पे आके login पे क्लिक करता हूँ तो ये हमें कहाँ पे ले जाएगा, डैशबोर्ड पे ले जाएगा, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे देखो मैं login हो चुका हूँ, इसका मतलब मेरा session बन चुका है, क्रिएट हो चुका है। तो भाई देखो अगर अभी मैं बैक करता हूँ, ठीक है, देखना अगर अभी मैं बैक करता हूँ तो ये देखो ये मुझे मेरा Login form के ऊपर रीडायरेक्ट करके लेके जा रहा है। लेकिन भाई देखो जब मैं login कर चुका हूं, जब मेरा session क्रिएट हो चुका है, तो दोबारा से मुझे Login form क्यों एक्सेस हो रहा है, ठीक है। तो मतलब यहां पे अब मैं एक कंडीशन लगाऊंगा कि भाई अगर मेरा session बना हुआ है, session नल नहीं है, तो Login form मुझे एक्सेस नहीं होना चाहिए। Login form मुझे कब एक्सेस होगा, जब मेरा session डिस्ट्रॉय होगा, जब मैं लॉग आउट हो जाऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे आ जाओ, मैं इसको स्टॉप करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे नीचे आ जाओ, यहाँ पे मैंने एक कंडीशन लगाई थी ना, ठीक है, कौन सी वाली, ये वाली कंडीशन, ठीक है, जो डैशबोर्ड पे लगाई थी, ठीक है। देखो मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ और इसको मैं ले जाता हूँ यहाँ पे देखो अपने login वाले एक्शन मेथड में, जो कि हमें login का व्यू रिटर्न करके देता है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं नीचे इसको इस तरह से पेस्ट करता हूँ और देखो जो व्यू बैक वाली लाइन है इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। मतलब देखो यहाँ पे कंडीशन क्या है कि भाई अगर ये हमारा जो session है इसको मैं गेट कर रहा हूँ और चेक करवा रहा हूँ कि अगर ये हमारा session नल नहीं है तो क्या करो। तो देखो सिंपल से यहाँ पे मैं काम करूंगा, मैं इसको रीडायरेक्ट करवा दूंगा कहाँ पे, देखना मैं इसको रीडायरेक्ट करवा दूंगा अपने डैशबोर्ड पे, सही है। कहाँ पे रीडायरेक्ट करवा दूंगा, मैं इसको रीडायरेक्ट करवा दूंगा अपने डैशबोर्ड पे। मतलब जिस तरह मैंने क्या किया, जब मैं login हो गया और डैशबोर्ड पे चला गया और डैशबोर्ड के बाद मैं दोबारा कहाँ पे जाने की कोशिश कर रहा था, login पे जाने की कोशिश कर रहा था, तो अब क्या होगा, अब जब भी मैं login पे जाने की कोशिश करूंगा तो हमारे पास ये वाली कंडीशन एग्जीक्यूट होगी और ये हमें वापस कहाँ पे रीडायरेक्ट कर देगी, डैशबोर्ड पे रीडायरेक्ट कर देगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आके मैं रन करता हूँ तो इसका रिजल्ट आप देखना, ठीक है। एप्लीकेशन रन हो चुकी है, हम चलते हैं अपने login के ऊपर, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं दोबारा इसको login करता हूँ, पासवर्ड डालते हैं, login पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो ये देखो login हो चुका है, ईमेल हमें यहाँ पे दिखा रहा है। और अब देखो अगर मैं यूआरएल से यहाँ पे login पे जाने की कोशिश करूं, ठीक है, home slash login, home slash login करता हूं तो ये देखो ये वापस मुझे रीडायरेक्ट कहाँ पे करके ले आया, हमारे डैशबोर्ड पे रीडायरेक्ट करके हमें ले आया, ठीक है। तो ये कंडीशन भी हम अक्सर अपने login के साथ इंप्लीमेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज के अंदर आने वाली हैं। तो इस लेक्चर के हवाले से कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछ लेना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल Programentor.